हेलो गाइस, आप देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूं आपके साथ कृतिका। बॉलीवुड की दुनिया में कईयों ने अपना नाम बनाया, लेकिन कुछ ऐसे भी रहे जिन्होंने शोहरत के बावजूद इंडस्ट्री को अलविदा कह दिया। इसमें एक नाम Rajeshwari Loomba का भी है, जिन्होंने कभी अक्षय कुमार की बहन का रोल किया तो कभी चंकी पांडे की माशूका बनी। आजकल कहाँ है Rajeshwari loomba, चलिए मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि फैंस आज भी रागेश्वरी को देखने के लिए काफी बेताब रहते हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस Rajeshwari Loomba 90 के दशक की फिल्मों में नजर आती थी। इन्होंने गोविंदा, चंकी पांडे, सैफ अली खान, सुनील शेट्टी जैसे सितारों के साथ पर्दे पर काम किया। हालांकि फिलहाल ये गायब है, ये कहाँ है और क्या कर रही हैं ये मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। उससे पहले आपको बता दूं, Rajeshwari loomba ने साल 1993 रिलीज हुई फिल्म आंखें से डेब्यू किया था। इसमें वो चंकी पांडे के ऑपोजिट नजर आई थी। वही रागेश्वरी ने इसके बाद मुंबई से आया मेरा दोस्त, तुम जियो हजारों साल, दिल कितना नादान है, मैं खिलाड़ी हूँ, तू अनाड़ी और जिद जैसी कई फिल्मों में काम किया। रागेश्वरी ने एक्टिंग में आने से पहले करियर की शुरुआत मॉडलिंग और सिंगिंग से की थी। उन्होंने सुनील शेट्टी और सैफ के साथ भी कई फिल्मों में काम किया है, मगर बाद में इंडस्ट्री छोड़ दी और इसके पीछे की वजह उनकी हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स रही है। बताया जाता है उन्हें बेल्स पाल्सी का पता चला तो जिसकी वजह से उनकी पूरी जिंदगी ही बदल गई। बात साल 2000 की है जब वो एक म्यूजिक वीडियो पर काम कर रही थी। उसी साल ये लॉन्च हुआ और उसके एक हफ्ते बाद एक्ट्रेस को इस बीमारी की जानकारी हुई। रागेश्वरी के चेहरे का बायां हिस्सा पैरालाइज हो गया, उनके चेहरे की मसल्स कमजोर हो गई थी और इसी कारण से उनको सिंगिंग छोड़नी पड़ी। चार साल बेड पर रही रागेश्वरी अब पहले से बेहतर है। हालांकि उन्होंने बिग बॉस सीजन फाइव में भी पार्टिसिपेट किया, लेकिन कुछ समय में ही वो इविक्ट हो गई थी। मैं आपको बताना चाहती हूँ, रागेश्वरी को ऐसे में एक्टिंग भी छोड़नी पड़ी। उनका बॉलीवुड करियर एकदम खत्म हो गया। उन्होंने एक्टिंग से संन्यास लिया। हालांकि ठीक होने के लिए उन्होंने मेडिटेशन, फिजिकल फिजियोथेरेपी का भी सहारा लिया था। बता दें आपको, वो सोशल मीडिया पर एक्टिव है। रागेश्वरी अब इंग्लैंड में अपने पति और बेटी के साथ रहती है। वहीं वो सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरों को भी पोस्ट करती रहती है। बता दें, रागेश्वरी ने ह्यूमन राइट्स के सुधांशु स्वरूप केसी से साल 2014 में शादी की थी। 2016 में बेटी को जन्म दिया और वो फिलहाल अपनी फैमिली के साथ लाइफ एंजॉय कर रही हैं। इस वीडियो में इतना ही।